नमस्ते बच्चों, उमीद है आप सब सुरक्षित होंगे, आज इस विडियो में हम सीखेंगे हमारे अगले चार व्यंजन, मगर अगले चार व्यंजन सीखने से पहले बच्चों, आएए दोहर आते हैं, पिछली विडियो में सीखे गए चार व्यंजन य, र, ल, व, आईए बच्चों एक बार फिर दोहर आते हैं, य से यग्य, र से रत, ल से लटू, व से वन तो बच्चों, आज का हमारा पहला व्यंजन है, श, श से शलगम, और शलगम को इंगलिश में कहते हैं, टरनेप, और टरनेप को हिंदी में कहते हैं, श से शलगम, आईए देखते हैं बच्चों, श कैसे लिखा जाता है दूसरी लाइन से शुरू करते हुए बच्चों, हमने बनाया एक आधा चांद, और फिर उसके आगे लगा दिया हमने एक और बड़ा सा चांद, और फिर उसके पैर हमने अंदर की तरफ मोड दिये बच्चों, और फिर उसके पैरों पर हमने बांदिया एक तेड़ा सा डं जो नीचे जमीन को चू रहा था और उसके साथ बना दिया हमने एक और बड़ा सा डंडा और फिर हमने दे दिया उपर छाता तो बच्चों बन गया हमारा श, श से शलगम तो बच्चों हमारा अगला व्यांजन है श, श से शटकोन और शटकोन को हम English में क्या कहते हैं? Hexagon और Hexagon को हम Hindi में क्या कहते हैं? श से शटकोन तो बच्चो आईए देखते हैं श कैसे लिखा जाता है? दूसरी लाइन से शुरू करते हुए बच्चो हम बनाएंगे एक छोटा सा जूला और उसे बांग देंगे एक बड़े से डंडे के साथ बच्चो और फिर बना देंगे बीच में एक और डंडा और इसको दे दिया हमने चाता तो बच्चो बन गया हमारा श से शटकोन अगला व्यंजन है स स स स स स स सबजी स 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 इनसे शुरू करते हुए बच्चों, हम बनाएंगे एक आधा चांद, जो सामने देख रहा है, फिर हम उसके पैर लगा देंगे नीचे जमीन पर, और फिर बनाएंगे हमें छोटी सी पूँच, जिसे बान देंगे एक डंडे के साथ, और फिर दे देंगे उपर चाता, तो बच्चों, ये बन गया हमारा स, स से सबजी, तो बच्चों, आज का हमारा आखरी व्यंजन है, ह, ह से हल, और हल को इंग्लिश में क्या कहते हैं बच्चों, प्लाव, और प्लाव को हिंदी में क्या कहते हैं, ह से हल, तो आएए देखते हैं बच्चों, ह कैसे लिखा जाता ह दूसरी लाइन से शुरू करते हुए बच्चो हमने बनाई एक छोटी सी डंडी फिर हमने बनाया एक आधा चांद जिसके पैर नीचे को कर दिये और वो आधा चांद नीचे को देख रहा था बच्चो और फिर हमने बना दिया एक और चांद जिसके पैर लगा दिये हमने नीचे जमीन पर और फिर दे दिया उसको हमने चाता तो बन गया हमारा ह, ह से हल तो बच्चों आईए दो राते हैं आज की विडियो में सीखे गए चार वियंजन श से शलगम श से शटकोण स से सबजी ह से हल श, श, स, ह तो बच्चों ये थे हमारे आज के चार वियंजन आज आप सब का ग्रहकार है आप सभी बच्चे इन चार वियंजनों को लिख कर उनका अभ्यास करेंगे धन्यवाद बच्चों सुरक्षित रहें